The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं the Live TV और मैं हूं आपके साथ मुनमुन रहमान। मणिपुर में हुई हिंसा को लेकर मणिपुर के लोग अब दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर धरना प्रदर्शन करने पहुंच गए। पुलिस ने रोकने की कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद भी बैरिकेडिंग हटाकर मणिपुर के जो लोग हैं वो वहां पर प्रदर्शन करने पहुंच गए। मणिपुर के लोगों की मांग है कि वो अमित शाह से मिलकर अपनी समस्याओं को उन्हें खुद बताना चाहते हैं। इससे पहले आपको बता दें कि अमित शाह मणिपुर का दौरा कर चुके हैं। मणिपुर में उन्होंने दौरा किया, स्थिति का जायजा लिया, हाई लेवल की मीटिंग की, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों की परेशानी वहां पर थमने का नाम नहीं ले रही है। मणिपुर में दो समुदाय के बीच लड़ाई जो है वो हिंसा में तब्दील हो गई और मणिपुर में उसके बाद हिंसा जो है, हिंसा की आंख में मणिपुर जलने लगा, जिसके बाद अब जो लोग हैं वो दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं और अमित शाह से मिलने की मांग भी कर रहे हैं। इसी बीच कुछ तस्वीरें भी सामने आ रही हैं, वो तस्वीरें भी आपको दिखाएंगे। मणिपुर के लोग क्या कुछ कह रहे हैं वो भी आपको बताएंगे। आज तक का ट्वीट आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं जिसमें लिखा है कि अमित शाह के घर के बाहर, अमित शाह के घर पर मणिपुर के लोगों का प्रदर्शन। तस्वीर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं जिसमें दिल्ली में मणिपुर के लोगों का प्रदर्शन जो है वो हो रहा है और इसी के साथ गृह मंत्री अमित शाह के घर के बाहर मणिपुर के लोग जमा हो गए हैं। मणिपुर के लोग ये कह रहे हैं और पूछ रहे हैं कि अमित शाह ने वहां पर शांति का वादा किया था, लेकिन क्या वहां पर शांति है? इसी के साथ मणिपुर के जो लोग हैं उनमें गुस्सा भी साफ साफ देखा जा सकता है, क्योंकि पिछले कई दिनों से मणिपुर में हिंसा जो है वो लगातार भड़क रही है, हिंसा रुकने का नाम नहीं ले रही है, लोगों को जान माल का नुकसान हो रहा है, कई लोगों की हत्याएं हो रही हैं, कई लोगों की जानें भी गई हैं, कई लोग घायल हो रहे हैं, यहां तक कि कई हजार लोग जो हैं मणिपुर में अपना घर, अपना मोहल्ला, अपना इलाका छोड़ने के लिए मजबूर हैं, जैसे तैसे अपनी जान बचाने के लिए जंगलों में, सड़कों पर शरण ले रहे हैं। और उसी को लेकर लगातार जो है मणिपुर के लोग प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी के नेतृत्व से ये आ, मांग कर रहे थे कि वो यहां पर आकर के स्थिति का जायजा लें, दखल दें। हालांकि अमित शाह वहां पर पिछले ही दिनों दौरे पर गए, लेकिन उसके बावजूद भी स्थिति जो है वो बहाल नहीं हुई। जिसके बाद अब मणिपुर के लोग दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और पुलिस ने रोकने की कोशिश की, लेकिन उसके बावजूद भी बैरिकेटिंग हटाते हुए आ, बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से मणिपुर के लोग जो हैं वो अमित शाह के घर के बाहर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। तस्वीरें जो हैं वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि किस तरीके से मणिपुर में मणिपुर की जो लड़कियां हैं जो यहाँ पर पढ़ती हैं, यहाँ पर काम करती हैं, यूनिवर्सिटीज में रहती हैं, हॉस्टल्स में रहती हैं, वो भी स्थिति बहाल करने के लिए जो उनके अपने परिवारों की जान जा रही है, लगातार हत्याएं हो रही हैं, उन्हीं समस्याओं को उजागर करती हुई यहाँ पर धरना प्रदर्शन कर रही हैं। हाथों में पोस्टर बैनर्स मणिपुर के लोगों ने ले रखे हैं ले रखे हैं और इसी बीच लगातार अमित शाह से मिलने की मांग भी की जा रही है। इसी के साथ आज तक की खबर भी आपको दिखाते हैं, इसमें विस्तार से क्या जानकारी दी है आज तक ने।
मणिपुर के लोग जो प्रदर्शन करने आए हैं उनसे क्या कुछ बातचीत की है, उसमें ये दिखाया गया है, बताया गया है कि मणिपुर के लोग क्या कुछ कह रहे हैं, मणिपुर के लोगों की क्या मांग है। और इसी के साथ जो दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर मणिपुर के लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, उनका साफ-साफ कहना है कि वहां पर स्थिति जो है वो बहाल नहीं हो रही है, हम वहां पर हिंसा को रोकने के लिए प्रदर्शन कर रहे हैं। खबर आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं जिसमें लिखा है कि दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर मणिपुर के कुकी समाज का प्रदर्शन है। तो कुकी समाज के जो लोग हैं वो अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं और शांति बहाल करने की मांग कर रहे हैं। शांति बहाल को लेकर मणिपुर के कुकी समाज के लोग अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं। आगे खबर में लिखा है कि गृह मंत्री अमित शाह ने मणिपुर में तीन मई को हुई हिंसा के बाद प्रवेश का दौरा, प्रदेश का दौरा भी किया था। उन्होंने अलग-अलग समुदाय के साथ बैठक कर राज्य में शांति बहाल की अपील भी की थी। हिंसा की जांच के लिए गुवाहाटी हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश अजय लांबा की अध्यक्षता में न्यायिक आयोग का गठन भी किया था। इधर मणिपुर के कुकी समाज के लोग दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं। तो मणिपुर में पिछले कई दिनों से हिंसा जो है वो फैली हुई है, मणिपुर हिंसा की आंख में चल रहा है। लेकिन आरोप लग रहे थे बीजेपी पर कि बीजेपी का सारा ध्यान जो है वो चुनावों पर है, कर्नाटक विधानसभा चुनाव पर है और बीजेपी से कोई भी बड़ा नेता या कोई भी नेतृत्व बीजेपी का वहां पर जाकर के स्थिति का जायजा नहीं लेता है। हालांकि तीन मई को अमित शाह वहां पर गए और वहां पर स्थिति का जायजा लिया, मीटिंग भी की, लेकिन उसके बावजूद भी स्थिति जो है वो बहाल नहीं हो रही है। आगे लिखा है, गृह मंत्री के घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे लोगों का कहना है कि अमित शाह ने कहा था कि राज्य में शांति लौटेगी, इसलिए हम उनसे मिलने आए हैं। कुकी समाज के खिलाफ आज भी स्टेट फोर्स हिंसा कर रही है, इसलिए शांति की मांग करते हुए हम गृह मंत्री से शांतिपूर्ण तरीके से मिलने आए हैं। तो गृह, गृह मंत्री से मणिपुर के लोग जो हैं वो मिलने आए हैं और यहाँ पर उनका कहना है कि उन्होंने शांति बहाल करने का दावा किया था, लेकिन मणिपुर में लगातार लोगों को जो है वो मारा जा रहा है और कुकी समाज के खिलाफ आज भी स्टेट फोर्स जो है वो हिंसा कर रहा है, जिसे लेकर मणिपुर के लोग अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मणिपुर के लोगों का गुस्सा किस तरीके से अमित शाह पर फूट रहा है, या फिर यूं कहें कि वो अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन करने को मजबूर हो गए हैं क्योंकि उनकी कोई भी जो है वो नहीं सुन रहा है। इसी के साथ इन प्रदर्शनकारियों में मणिपुर के कुकी, जोमी, हमार और मिजो समुदाय के लोग शामिल हैं। इनका कहना है कि राज्य में हमारे परिवार के सदस्यों की रोजाना हो रही हत्याओं के विरोध में हम यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं। हम अपनी बहनों और दोस्तों से अपील करते हैं कि वो आए और हमारे समुदाय पर किए गए अत्याचारों का विरोध करें। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मणिपुर में स्थिति जो है वो बहाल होने का नाम नहीं ले रही है। हाल ही में अमित शाह ने दौरा भी किया, लेकिन उसके बावजूद भी स्थिति वहां पर ठीक नहीं हो रही है और अब नौबत यह आ गई है कि मणिपुर के लोगों को दिल्ली में आकर अमित शाह के घर के बाहर प्रदर्शन करना पड़ रहा है। अमित शाह से मिलने की मांग कर रहे हैं कुकी समाज के लोग यहाँ पर प्रदर्शन कर रहे हैं और इसी के साथ स्थिति बहाल करने की भी मांग कर रहे हैं। अब आपको बताते हैं कि मणिपुर में हिंसा क्यों हुई है और जो मैतई समुदाय है उनकी क्या मांग है और दोनों समुदाय के बीच आखिरकार लड़ाई किस बात पर है। मणिपुर में मणिपुर में मैतई समुदाय को एसटी कैटेगरी में शामिल करने की मांग तेज हो गई। हाई कोर्ट ने भी राज्य सरकार को इस मांग पर विचार करने का आदेश दिया। आपको बता दें कि राज्य के छात्र संगठन ने इसी मांग के खिलाफ मार्च निकाला था। ये मार्च चुराचांदपुर जिले के तोरबंग इलाके में हुआ। इस रैली में हजारों प्रदर्शनकारी शामिल भी हुए थे। इसी दौरान आदिवासियों और गैर आदिवासियों के बीच हिंसा जो है शुरू हो गई और उसी दिन से हिंसा जो है शुरू हो गई और आज तक थमने का नाम नहीं ले रही है। भीड़ को तितर बितर करने के लिए पुलिस ने आंसू गैस के गोले दागे। हालात इतने बिगड़ गए कि पुलिस राज्य सरकार ने आ, हालात इतने बिगड़ गए कि राज्य सरकार ने केंद्र सरकार से मदद मांगी। बाद में सेना और पैरामिलिट्री फोर्स को तैनात भी कर दिया गया। अब दोनों के बीच मांग क्या है और किस मांग को लेकर लड़ाई विवाद हो रहा है वो भी आपके सामने रख रहे हैं। मणिपुर में एक कानून है जिसके तहत आदिवासियों के लिए कुछ खास प्रावधान किए गए हैं। इसके तहत पहाड़ी इलाके जो हैं उसमें सिर्फ आदिवासी ही बस सकते हैं। चूंकि मैतई समुदाय को अनुसूचित जनजाति का दर्जा नहीं मिला है इसलिए वो पहाड़ी इलाकों में नहीं बस सकते, जबकि नागा और कुकी जैसे आदिवासी समुदाय चाहे तो घाटी इलाक घाटी वाले इलाकों में जाकर रह सकते हैं। मैतई और नागा कुकी के बीच विवाद की यही असल वजह है, इसलिए मैतई ने भी खुद को अनुसूचित जाति का दर्जा दिए जाने की मांग की थी और कुकी समुदाय इसका विरोध कर रहा था। तो यहाँ पर आप पूरा मामला समझे कि मणिपुर में क्या हो रहा है, मणिपुर में क्यों हो रहा है और मणिपुर में जो बीजेपी सरकार है वो पूरी तरीके से नाकामयाब साबित हो रही है वहां पर स्थिति को बहाल करने की। इससे पहले भी मणिपुर में राष्ट्रपति शासन लागू करने की मांग की गई थी, जिसके बाद अमित शाह ने वहां पर दौरा भी किया, लेकिन अमित शाह के दौरे के बावजूद भी वहां पर जो तस्वीरें हैं, जो हिंसा है वो रुकने का नाम नहीं ले रही है। नौबत ये आ गई है कि मणिपुर के लोगों को अब दिल्ली में अमित शाह के घर के बाहर आकर के प्रदर्शन करना पड़ रहा है, अपनी आवाज वहां आकर के उठानी पड़ रही है और अमित शाह से मिलने की वो लगातार मांग कर रहे हैं। आपने तस्वीरें देखी कि पुलिस लगातार बैरिकेडिंग के जरिए रोकने की कोशिश कर रही थी लोगों को, लेकिन उसके बावजूद भी लोग नहीं रुके। लोगों का कहना है कि हमारे परिवारों की हत्याएं वहां पर हो रही हैं, हमारे परिवारों के लोग जो हैं वो अपनी जान वहां पर हर दिन अपनी जान गंवा रहे हैं। अमित शाह को वहां पर स्थिति बहाल करनी चाहिए। अमित शाह ने पीस का वादा किया था, शांति का वादा किया था, लेकिन वहां पर शांति बहाल नहीं हो रही है। तो यहां पर आप देख रहे हैं कि बीजेपी मणिपुर में किस तरीके से फेल हो रही है। बीजेपी ने मणिपुर के चुनावों में पूरी ताकत झोंकी, लेकिन बीजेपी ने जो दावा वादा किया था मणिपुर में शांति बहाल करने का, वो दावे की पोल भी खुल चुकी है और बीजेपी शांति स्थापित करने में मणिपुर में कई हद तक नाकामयाब साबित हो रही है, जिसके बाद अब मणिपुर के लोग दिल्ली में आकर के प्रदर्शन कर रहे हैं अमित शाह के घर के बाहर। आप इस खबर को लेकर क्या कहते हैं? अमित शाह के घर के बाहर जिस तरीके से मणिपुर के कुकी समुदाय के लोग आकर के प्रदर्शन कर रहे हैं, उस पर क्या सोचते हैं? हमें कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताएं।
The Live TV, सच सबसे आगे।